मेरी मम्मी कहती थी कि जिंदगी गोलगप्पे जैसी होंदी है, पेट भले ही भर जावे मन नहीं भरता।
हेलो गाइस, नमस्कार, केम छो, कैसा कई, सत श्री अकाल। आज के दिन हम बात करेंगे चार बड़ी फिल्मों की box office collection एवं अपडेट के बारे में। तो चलिए दोस्तों, उन चारों फिल्मों में से हमारी पहली फिल्म होगी फिल्म लाइगर, जिसके अंदर हम आपको बताएंगे फिल्म का first day box office prediction. दूसरी फिल्म होगी हमारी कार्तिकेय टू, जिसके हम आपको बताएंगे आठ दिनों के box office collection. हमारी तीसरी फिल्म होगी Raksha Bandhan, जिसके अंदर हम आपको बताएंगे फिल्म के दस दिनों के box office collection. और दोस्तों हमारी चौथी फिल्म होगी फिल्म Lal Singh Chadda, जिसके हम दस दिन कलेक्शन के box office collection की बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आप akshy kumar sir, Aamir Khan sir और दोस्तों लाइगर मूवी के काफ़ी बड़े फैन हैं तो आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में आपको हमारे चैनल पे सभी मूवीज़ की अपडेट मिलेगी शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहली फिल्म कार्तिकेय टू की, तो यह फिल्म दोस्तों एक मिस्टीरियस इतिहास के ऊपर बनाई गई सस्पेंस थ्रिलर फिल्म है, जिसके अंदर आपको निखिल सर की बेहतरीन एक्टिंग देखने के लिए मिलती है। आखिरकार दोस्तों फिल्म का बजट केवल पंद्रह करोड़ रुपए था और चंदू सर की डायरेक्शन ने सभी का दिल जीत लिया और यही कारण है कि मूवी का बजट पंद्रह करोड़ होने के बावजूद भी फिल्म ने अभी तक इंडियन नेट कलेक्शन से काफी तगड़ा कलेक्शन कर लिया है और दोस्तों जीत लिया है सभी का दिल। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि फिल्म कार्तिकेय ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी पांच करोड़ चार लाख रुपए की। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने चार दिनों में इक्कीस करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया था। पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के आठवें दिन के कलेक्शन की, तो जिस तरीके से फिल्म का बज़ और क्रेज देखने के लिए मिल रहा है, उससे कहना गलत नहीं होगा कि कार्तिकेय टू अपने आठवें दिन तीन करोड़ पचास लाख रुपए तक की ओपनिंग ले सकती है। और दोस्तों इस फिल्म का आठ दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन हो चुका होगा सैंतीस करोड़ सत्तर लाख रुपए। तो दोस्तों अगर आपने फिल्म कार्तिकेय टू को देख ली है तो आपको मूवी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वहीं पे अगर हम बात करें बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार akshy kumar सर की, तो दोस्तों इनकी बेहतरीन फिल्म Raksha Bandhan, जिसको हम सभी के बीच में लगे हुए को आज दस दिन पूरे हो चुके हैं। और आपको बता दें कि मूवी का शुरू से ही बज़ काफी अच्छा और काफी बेहतरीन बना हुआ था। पर दोस्तों आप सभी को हमने बता दिया था कि मूवी का बजट है पचास करोड़ रुपए और दोस्तों Raksha Bandhan मूवी को हिट होने के लिए साठ करोड़ का आंकड़ा पार करना होगा। तो आपको एक बात क्लियर कर दें कि Raksha Bandhan मूवी हिट तो नहीं हो पाई, बाकी मिनी हिट जरूर हो चुकी है। Raksha Bandhan मूवी ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली आठ करोड़ बीस लाख रुपए की। वहीं पर दोस्तों फिल्म का आठवें दिन का कलेक्शन निकल के आया है एक करोड़ इकहत्तर लाख रुपए का। अगर हम बात करें फिल्म के नौवें दिन के कलेक्शन की, तो जिस तरीके से फिल्म का बज़ और क्रेज देखने के लिए मिल रहा था, फिल्म Raksha Bandhan ने अपने नौवें दिन केवल सत्तर लाख रुपए कमाए और यह फिल्म अपने दसवें दिन का प्रिडिक्शन बता रही है लगभग पचास लाख रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का दस दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन इकतालीस करोड़ तीस लाख रुपए हो चुका है। और दोस्तों फिल्म का बजट है पचास करोड़, यानी कि दोस्तों यह फिल्म नेट कलेक्शन में फ्लॉप साबित हो चुकी है और दोस्तों वर्ल्ड वाइड कलेक्शन में मिनी हिट साबित हो चुकी है। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें हमारी तीसरी फिल्म लाइगर मूवी की, तो आप सभी को पता है कि यह फिल्म एक sport drama action thriller film है, जिसके अंदर आपको विजय देवरकोंडा, अनन्या पांडे, राम्या कृष्णा जी और दोस्तों रोनित रॉय जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट करा है पूरी जगह नंद ने और इस फिल्म को प्रोड्यूस करा है करण जौहर ने। अगर हम बात करें तो फिल्म का जो रन टाइम है केवल 1 घंटा 40 मिनट है, यानी कि फिल्म के अंदर कुछ भी फालतू की चीज़ें नहीं डाली गई और फिल्म को काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कैची बनाया है, जो कि आप इस मूवी के गाने सुन के पता कर सकते हैं। अगर हम बड़े फिल्म के बजट की तरफ तो फिल्म का बजट 25 से 30 करोड़ के अराउंड बताया जा रहा है और फिल्म को हम सभी के बीच में 4500 स्क्रीन पर रिलीज करा जाएगा हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा जैसी बड़ी बड़ी लैंग्वेज में, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि जिस तरीके से फिल्म लाइगर मूवी का बज़ और क्रेज देखने के लिए मिल रहा है, यह फिल्म अपने पहले दिन बड़ी आसानी से 15 से 18 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेगी और दोस्तों रच देगी एक नया इतिहास। वैसे आपने टिकट बुक करी या नहीं करी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म Lal Singh Chadda की तो दोस्तों यह फिल्म एक काफ़ी बेहतरीन फिल्म है जिसके अंदर Aamir खान के परफॉर्मेंस ने सभी का दिल जीत लिया और दोस्तों उनकी एक्टिंग ने सभी का दिल जीतते हुए इस फिल्म को भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करा है। जबकि आप सभी को पता है कि Lal Singh Chadda को काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट झेलने के लिए मिल रहा है और दोस्तों इस मूवी के कलेक्शन जितने तगड़े निकल के आने थे उतने अच्छे निकल के नहीं आए। जी हाँ, आपको बता दें कि Lal Singh Chadda ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी 11 करोड़ 70 लाख रुपए की। वहीं पर फिल्म ने अपने आठवें दिन की कमाई बताई 1 करोड़ पंचानवे लाख रुपए का। अगर हम बात करें फिल्म के नौवें दिन के कलेक्शन की तो फिल्म का नौवें दिन का कलेक्शन निकल के आया लगभग 1 करोड़ रुपए और दोस्तों यह फिल्म अपने 10वें दिन केवल 80 लाख रुपए कमाते हुए नजर आ रही है, जिसके चलते इस फिल्म का 10 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 54 करोड़ 14 लाख रुपए हो चुका है। और दोस्तों फिल्म ने वर्ल्ड वाइड मार्केट में लगभग 77 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर Lal Singh Chadda एक काफ़ी बड़ी डिजास्टर साबित हो चुकी है और दोस्तों यहाँ पर सभी फिल्मों ने बाजी मार ली है केवल Lal Singh Chadda को छोड़ करके, क्योंकि दोस्तों Lal Singh Chadda world wide market में भी ब्लॉकबस्टर, सुपरहिट या फिर मिनी हिट भी नहीं हो पाई। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि यहाँ पर आपको इन चारों में से कौन सी फिल्म अच्छी लगी, कार्तिकेय 2, Raksha Bandhan, लाइगर मूवी या फिर Lal Singh Chadda? कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।